Welcome my dear students, this is Prashna educate channel. मैं आपका फिर स्वागत करता हूं। एपी स्टेट के दसवीं कक्षा के सेकंड लैंग्वेज विद्यार्थियों के लिए हिंदी पाठ्य पुस्तक के अंतर्गत रहीम और बिहारी के दो दोहों के बारे में पढ़ना चाहिए। आज हम रहीम के बारे में पढ़ेंगे। नीति दोहे के अंतर्गत हमें पाठ्यपुस्तक में दो कवियों के बारे में अध्ययन करना होगा। चलिए आज हम रहीम के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। RAHEEM KE DOHE हम पढ़ेंगे। ओके, तैयार हैं? देखिए यहाँ पर रहीम के चित्र को मैंने पेस्ट किए हैं। रहीम दास जी का, पहले हम रहीम दास जी का जीवन के बारे में हम जानने की, थोड़ा बहुत जानने की कोशिश करेंगे। चलिए, और रहीम का जीवन काल एक हजार पांच सौ छप्पन से लेकर एक हजार छह सौ छब्बीस तक इनका जीवन काल माना जाता है। इनका जन्म लाहौर में हुआ। रहीम का पूरा नाम अब्दुल खान खाना रहीम था। रहीम का पूरा नाम क्या है? अब्दुल खान खाना रहीम था। और हमें कवि के बारे में ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं। चलिए एक बार इनकी प्रसिद्ध रचनाओं के बारे में भी जानकारी प्राप्त करेंगे। रहीम सतसई, रहीम सतसई, बरवै नायिका बैद, श्रृंगार सोरठ आदि इनकी प्रसिद्ध रचनाएं हैं। और संस्कृत, अरबी, फारसी के विद्वान थे और रहीम दास। इनके काव्यों में नीति और भक्ति का उपदेश हमें मिलता है। RAHEEM KE DOHE दोहे में नीति और भक्ति का उपदेश मिलता है। वैसे तो रहीम अकबर के मित्र और प्रधान सेनापति व मंत्री थे। चलेंगे आगे, ये तो रहीम का जीवन काल है। आगे चलेंगे, अब RAHEEM KE DOHE के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। पहले दोहा क्या है, हम इसके बारे में दो तीन वाक्य बताएँगे। दोहे बहुत बड़े प्रतिभाशाली होते हैं और छोटे छोटे शब्दों में बहुत बड़े अर्थ को मिला देते हैं, कभी रखते हैं, कभी रखने की कोशिश करते हैं। इसलिए दोहे बहुत प्रभावशाली होते हैं। और दोहे के पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएँ और तथा दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएँ होती हैं। आपको इसके बारे में ज्यादा जानने की जरूरत नहीं, क्योंकि सेकंड लैंग्वेज के छात्र हैं। फिर भी हम थोड़ा बहुत जानकारी देने की कोशिश की है। और खासकर RAHEEM KE DOHE उपदेशात्मक और नीति परक है। बस यही लिखना है आपको। चलेंगे, एक बार पढ़ेंगे। कह रहीम संपत्ति सगे बनत बहुत बहुरी, विपत्ति कसौटी जे कसे ते सांचे मीत। कह रहीम संपत्ति सगे बनत बहुत बहुरीत, विपत्ति कसौटी जे कसे ते सांचे मीत। छोटे छोटे शब्द हैं, इसका अर्थ भी समझना आसान है। कह कहता है रहीम से, कह रहीम, रहीम से संपत्ति, संपत्ति का अर्थ क्या है? पैसे, धन, जायदाद, जमीन, पावर, कुछ भी हो हम संपत्ति कहते हैं। सगे ओन, बनत बनना, बहुत मेनी ज्यादा, बहुरीत in many ways. Okay, सो कह रहीम संपत्ति सगे बनत बहुत भरित। विपत्ति कसौटी, विपत्ति कसौटी जे कसे। विपत्ति, विपत्ति माने ट्रबुल, संघर्ष, उलझन। कसौटी यार्डस्टिक, जे कसे हु हेल्पस, तेई वही, ही ओनली, सांचे, रियल, सच्चा, मीत मित्र हैं। मित्रता के बारे में यहाँ पर हमें समझाया गया। रहीमदास जी के अनुसार सच्चा मित्र कौन है, झूठा मित्र कौन है, who is our real friend, हमें कब पता चलता है। देखिए आगे, रहीम कहता है कि संपत्ति के अधिक रहने पर हमारे बहुत सारे मित्र बनते हैं। जब हमारे पास पैसे, जायदाद, पावर सब कुछ रहते हैं, कई लोग हमारे पास आते हैं, मित्र की बहाना, मित्रता की बहाना करते हैं और कहते हैं मैं तुम्हारा भाई हूं, बंधु हूं, सखा हूं, कुछ भी हो, हम हमारे साथ मित्रता करने की नाटक रचाते हैं और रिश्ता नाता जोड़ते हैं हमसे। लेकिन अच्छा और बुरा मित्र का पहचान कैसे होता है, कब जानेंगे हम? अच्छा और बुरा मित्र का पहचान तभी होता है जब हम संकट में रहते हैं, जब हम मुश्किल में रहते हैं, विपत्ति में रहते हैं, जब हम सब कुछ खो जाते हैं, जब हमारे पास कुछ नहीं रहता है। When we do not know, we don't have anything, when we are in loss, जब जब हम मुश्किल में रहते हैं तभी हमें पता चलता है कौन अच्छा मित्र है, कौन बुरा मित्र है, कौन हमारी मदद करता है। तो सच्ची मित्रता की कसौटी क्या है? बुरा समय। बुरा समय आने पर ही हमें पता चलता है कौन हमारा मित्र है, कौन हमारा मित्र नहीं है। रहीम कहता है जब विपत्ति के समय में, संकट के समय में जब हम सब कुछ खो जाते हैं, तब जो हमारे हमारा साथ देता है वही सच्चा मित्र है। सो बुरा समय ही कसौटी है मित्र को पहचानने का। दुख में जो हमारी मदद करते हैं वही सच्चा मित्र है। समझ में आई बात? चलिए, what Rahim says, when we have power and money with us, many many people will come come to us and uh, हमसे they make relation with us, they maintain relations with us, friend, brother, like this they maintain relation with us. But when, how could we know who is our best friend, who is not best friend, who is true friend? When we were in troubles, when हम when we are in troubles, then we can easily find out who is our best friend. जब हम संकट में रहते हैं, then we can easily recognize who is our friend. A best best friend is always who is helpful, हमारी मदद करता है। ओके, समझ में आई बात? चलेंगे, वही सच्चा मित्र है। आगे चलें तो देखिए, जब हमारे पास पैसे रहते हैं, when we have money with us, देखिए मनी के लिए, पैसे के लिए मित्रता हमसे करने बहुत सारे लोग आते हैं। जब हमारे पास पैसे और अधिकार कुछ भी नहीं है तो जो हमारी मदद करने आते हैं, आता है, वही सच्चा मित्र है, वही सच्चे मित्र हैं। देखिए पैसे हैं तो बहुत सारे लोग हमारे चारों ओर घूमते हैं, मित्र बनते हैं, झूठे मित्र बनते हैं। यदि हम बात करेंगे, हम हाँ कहेंगे उनकी हर बात पर, हमसे मित्रता करते हैं और हमसे मित्रता करने के करने की जिज्ञासा व्यक्त करते हैं। झूठे मित्रों से बचकर रहना ही चाहिए। चलिए, जब हम दुख में बैठे रहते हैं उस समय झूठा मित्र हमें अकेला छोड़कर चला जाता है, भाग जाता है। क्योंकि जब हमारे पास उस समय जायदाद, पैसे, संपत्ति वगैरह कुछ भी नहीं रहता है, इसलिए पैसों की लालच में हमारे साथ जो भी मित्रता रचते हैं वे लोग भाग जाते हैं। इसलिए कहते हैं रहीमदास, संकट ही कसौटी है अच्छे और बुरे मित्र को पहचानने के लिए। चलेंगे आगे। देखिए, सच्चा मित्र हमेशा साथ देता है, सच्चा मित्र हमेशा साथ देता है। यहां देखिए सुदामा और श्री कृष्ण, और महाभारत में हम मित्र, जब भी मित्रता की याद आती है, मित्रता की बात आती है, when when do we discuss about friendship, इन दोनों की मित्रता याद आती है। तो सुदामा श्री कृष्ण के पास आते हैं और श्री कृष्ण भी मदद करते हैं, हेल्प करते हैं। चलेंगे आगे। आगे हम एक और दोहा आपके सामने है, चलेंगे, शुरू करेंगे। रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे, मोती मानुष छून।
अभी इस दोहे का अर्थ समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर पानी तीन बार पानी का देखिए, पानी रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सुन, पानी गए न वो बरे मोती मानुष शून। और इसे समझना भी आसान है। रहीम कहता है, रहीम सेज पानी राखिए, इज्जत बचा के रखिए, बिन पानी without water, without prestige, without fame, name, सब सुना, एवरीथिंग इज वेस्ट। पानी गए ना वो बरे, if there is no water, if there is no, यहाँ पर पानी के तीन अर्थ हैं। इफ देयर इज नो चमक, illumination, flash and pearls, we don't purchase it. और वैसे तो चूने में भी पानी रहता है, बिना पानी चूना व्यर्थ हो जाते हैं। अभी इसकी व्याख्या हम चर्चा करेंगे। तो रहीम ने यहाँ पर पानी का प्रयोग तीन अर्थों में किया है। पानी का प्रयोग तीन अर्थों में किया है। ये क्या है? इज्जत, चमक, जल। इज्जत क्या है? समाज में मान, मर्यादा, प्रतिष्ठा, आदर, सम्मान आदि के साथ हमें जीना चाहिए। जब समाज में हमारी मर्यादा और प्रतिष्ठा निकल जाता है, हमें जीना व्यर्थ है। जब हमें कोई आदर नहीं करते, कैसे जीते हैं? इसलिए पानी का एक अर्थ है इज्जत। रहीमन पानी राखिए, इज्जत बचाकर रहिए, जीने जी लीजिए इज्जत के साथ, गौरव के साथ, आदर के साथ, प्रतिष्ठा के साथ हमें जीना है इस संघ में, इस समाज में। और इज्जत के बिना, प्रतिष्ठा के बिना, रेपुटेशन के बिना, फेम के बिना, नेम के बिना, बदनाम के साथ हम नहीं जी सकते। With bad name we can not maintain relations. तो इज्जत के बिना जीना व्यर्थ है रहीम के अनुसार। Rahim says without reputation our life is waste. मान, मर्यादा, प्रतिष्ठा, आदर, सम्मान के बिना जीना व्यर्थ है। यहाँ इज्जत का अर्थ क्या है? नम्रता से जीना, अच्छा आचरण दूसरों के प्रति रखना और विनम्रता से, विनम्रता के साथ जीना। और देखिए पानी का दूसरा अर्थ और चमक। हम मोती खरीदते हैं, मोती खरीदते समय हम क्या देखते हैं?
Pearls, when we purchase pearls, what we observe, is it original or not? Original मोतियों में चमक होता है, डुप्लीकेट ज्यादा चमकते हैं वो बात अलग है, और रंग मिलाते हैं डुप्लीकेट पेरल्स में। यहाँ पर जब मोती चमकता नहीं, हम खरीदेंगे नहीं, इसलिए चमक मोती के लिए जरूरी है। Flash is very important, lighting is inside pearl, lighting is very important. जब लाइटिंग न रहे, नहीं रहता है, हम खरीदेंगे नहीं। सो चमक के बिना मोती व्यर्थ है, मूल्यहीन है। चमक के बिना मोती मूल्यहीन है। और तीसरा अर्थ है पानी का। देखिए पानी, जल, पहला पानी का अर्थ है इज्जत, दूसरा चमक, तीसरा जल, वाटर का वाटर ही अर्थ है। और यहाँ देख लेंगे, पानी के बिना सब कुछ सूख जाता है। आप चूने को जानते हैं, लाइम, और पान के पत्ते में लगाकर हम खाते हैं, बड़े लोग खाते हैं चूना। तो चूना का उपयोग गीला रहने में ही है। जब तक चूने में पानी रहता है तब तक उपयोग कर सक, उपयोग में आता है। पानी के बिना चूना सूख जाता है, उसका उपयोग नहीं कर सकते। आटे में जब तक पानी रहता है, हम गूंदते हैं ना आटे को, आटे में जब तक पानी रहता है वो सॉफ्ट बनता है, रोटी बनता है। जब वो सूख जाता है कुछ काम के लिए नहीं। इसलिए वैसे ही जब तक चूने में पानी रहता है तब तक हम उस उपयोग करते हैं। यानी यहाँ पर रहीम का कहना है, पानी के बिना जीना व्यर्थ है, पानी के बिना मोती मूल्यहीन है, और पानी के बिना चूना व्यर्थ है। पानी गए ना वो भरे, जब पानी चला जाता है, इज्जत चला जाता है, मोती मानव चूना बेकार है। बात समझ में आई? Without water lime will, will not be there, it will, it will become like a stone. इसलिए जिंदगी में पानी का बड़ा महत्व है। चलेंगे आगे।
यहाँ देखिए पिक्चर्स। पानी को बचाना मानव का परम धर्म है। यही एक संदेश है, उपदेश है रहीम के द्वारा। हमें यही उपदेश हम सुनते हैं, अपना सकते हैं। पानी को बचाए रखिए, treasure water bodies, it is very important. आने वाली पीढ़ियों को हमें पानी देना चाहिए, पिलाना चाहिए। देखिए पानी के बिना जीना मुश्किल है। आगे चलें, यहाँ देखिए व्यवहार, बड़ों के साथ, बुजुर्गों के साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए, उनकी मदद करना चाहिए। चलिए दो तीन कोटेशंस हमारे लिए। निर्मल पानी बूंद बूंद है हमें बचानी। Every drop of water we must save, we must treasure. आप जानते हैं पानी के बारे में ज्यादा। जलहीन जल नहीं होगा यदि हमारे पास पानी नहीं है तो कल नहीं है, जल नहीं तो कल नहीं है। यहां देखिए गीला चूना, मैंने कहा जब तक गील चूने में पानी नहीं रहता है तो वह सूख जाता है, गीला चूना। जब पानी के अभाव में विदाउट वाटर चूना स्टोन बन जाता है, कुछ काम के नहीं। सूखा चूना बेकार है क्योंकि हम गीले चूने को ही उपयोग में लाते हैं। चोरी करने से इज्जत चला जाता है। किसी भी हालत में चोरी नहीं करना चाहिए। तो हमें चोरी करने से इज्जत चला जाता है, इसलिए हमारा आचरण अच्छा होना चाहिए। चलेंगे आगे। व्यवहार में विनम्रता का प्रदर्शन करना चाहिए, होनी चाहिए। गुरु के सामने, बड़ों के सामने शिष्ट व्यवहार करना चाहिए। बस आज हम RAHEEM KE DOHE के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी हमने प्राप्त कर ली है। फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, वो है बिहारी। बिहारी के दोहे पढ़ने के लिए हम फिर मिलेंगे। तब तक मुझे आज्ञा दीजिए। Thank you my dear children, my dear friends, you are my strength. Thank you very much. यहां देखिए भूल गए, चमकते मोती मूल्यहीन मोती, यहाँ मोती चमक रहे हैं, यहाँ मोती मूल्यहीन है। और यहाँ एक प्रश्न भी आप याद कीजिए, रहीम ने जल के महत्व के बारे में क्या बताया है? मानव जीवन में पानी का ज्यादा महत्व है, हमें पानी का सही उपयोग करना चाहिए। We have to use water properly. पानी का संरक्षण हमारा परम धर्म है। It is our primary duty, most important duty nowadays. पानी नहीं तो कल नहीं, पानी नहीं तो जिंदगी नहीं, इसलिए पानी को नहीं बर्बाद करना है। Thank you my dear children, thank you very much.